नमस्कार, Devbhoomi IAS academy के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आज का हमारा विशेष टॉपिक है बजट 2023-24 में भारत सरकार द्वारा घोषित की गई प्रमुख योजनाएं। यह महत्वपूर्ण टॉपिक पूरे भारत के संदर्भ में, भारत की अर्थव्यवस्था के संदर्भ में या वर्तमान करंट अफेयर के संदर्भ में एक बहुत महत्वपूर्ण टॉपिक माना जाएगा। और इसमें हमने लक्ष्य रखा है कि 2023, 22 और 21 की संपूर्ण भारत सरकार की योजनाओं का एक सही क्रम और उन्हें किस विभाग द्वारा शुरू किया गया है, ये भी कोशिश की गई है इसमें। चलिए चलते हैं। भारत सरकार की प्रमुख योजनाएं 2023 हमारे पास सबसे पहले है और उसमें भी सबसे पहले है पीएम प्रणाम योजना। काफी सुर्खियों में वर्तमान में। मतलब क्या है पीएम प्रणाम का? तो पीएम यानी प्रधानमंत्री, programme for restoration awareness, nourishment and amelioration of mother earth, इसका मतलब ये है। फुल फॉर्म अगर पूछता है तो। दूसरा, इसकी शुरुआत कब हुई है? फरवरी में बजट के दौरान इन बहुत सारी योजनाओं की शुरुआत कर रखी है, तो इसलिए इसकी शुरुआत फरवरी 2023। और उद्देश्य क्या है, क्यों चलाई गई पीएम प्रणाम योजना? भारत में रासायनिक उर्वरक जो हम फर्टिलाइजर्स यूज कर रहे हैं अपने खेतों में, खासकर किसान, की खपत कम करना, तो रासायनिक उर्वरकों की खपत को कम करना तथा उन पर सब्सिडी के बोझ को कम करना, उन पर जो सरकार सब्सिडी दे रही है आज रासायनिक उर्वरकों पर, उसको कम करना, उस बोझ को कम करना। और स्थायी कृषि तकनीकी जो परमानेंट एग्रीकल्चर टेक्नोलॉजी हमारे भारत में पहले से थी, उसको प्रोत्साहन देना, उसको बढ़ावा देना और बहुत महत्वपूर्ण है। यानी वर्तमान में भारत सरकार द्वारा या अब तक भारत सरकार द्वारा कृषि के क्षेत्र में जितनी भी सब्सिडी दी जा रही थी, खासकर रासायनिक उर्वरकों के लिए, उसको कम करना इसका उद्देश्य है। और जो परंपरागत हमारी खेती है उसको महत्व प्रदान करना है। तो ध्यान रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। और गोबर की खाद या जो वर्तमान में या जो परंपरागत तरीके से जो हमारे खेतों में खाद दी जाती थी उसको ज़्यादा महत्व देना है। तो ये डिपार्टमेंट है केंद्रीय उर्वरक मंत्रालय विभाग। तो कब शुरू हुई, किसने शुरू की, उद्देश्य क्या है और इसका फुल फॉर्म क्या है। पहला पार्ट था ये 2023 की पहली योजना हमारे पास। दूसरी योजना आ रही है जल जन अभियान। कब शुरुआत हुई है? तो 16 फरवरी 2023 को राजस्थान के सिरोही से इसकी शुरुआत की गई थी। और चूंकि इसमें राजस्थान की एक संस्था ब्रह्म कुमारी इसका भी सहयोग है, मतलब इसको भारत के जल शक्ति मंत्रालय और ब्रह्म कुमारी संस्था द्वारा शुरू किया जा रहा है संयुक्त रूप से, इसलिए राजस्थान की सिरोही से इसकी शुरुआत की है 16 फरवरी 2023 को। अच्छा, क्या है जल जन अभियान का उद्देश्य? इस योजना का उद्देश्य वाटर हार्वेस्टिंग के साथ पेड़ लगाने और जल संरक्षण हेतु लोगों को प्रेरित करना है और जलाशयों का संरक्षण करना है। मतलब जहां जहां भी जल संकट है, जल संकट के निवारण के लिए वाटर हार्वेस्टिंग कंसेप्ट को लागू करना और जल संरक्षण के लिए लोगों को प्रेरित करना और जलाशयों का निर्माण, जहां जहां भी जलाशय हैं उनको बचाए रखना। तो ये बहुत महत्वपूर्ण योजना है जल शक्ति मंत्रालय की। सिरोही राजस्थान से इसकी शुरुआत की गई है और जल जन अभियान में इसको लागू करवाने वाला उत्तर प्रदेश पहला और सबसे महत्वपूर्ण राज्य है और उत्तराखंड भी इसे लागू कर चुका है। चलिए, महत्वपूर्ण योजना थी एक। नेक्स्ट है तीसरी महत्वपूर्ण योजना मिस्ट्री मैंग्रोव, यानी जो मैंग्रोव वनस्पति है उसके संरक्षण के लिए mangrove initiative for shoreline habitats and tangible income. इसके लिए क्या है, शोर लाइन जो हमारे तट है, हमारे तटों को जो बचाने का काम करती है वो मैंग्रोव वनस्पति है। तो उस मैंग्रोव वनस्पति को बचाना है, उद्देश्य से पता चलेगा। भारत के समुद्री तटों को मैंग्रोव वृक्षारोपण की सुविधा प्रदान करना, क्योंकि हमारे बहुत सारे समुद्री तट जिन पर बहुत ज़्यादा कटाव है वो नष्ट होते जा रहे हैं, समाप्त हो जा रहे हैं, कम होते जा रहे हैं, तो उनको बचाना है, उनके संरक्षण के लिए योजना चलाई गई है मिस्ट्री। 1 फरवरी 2023 यानी वर्तमान बजट में इसका जिक्र है और इसके लिए बजट में बहुत सारे प्रावधान है। मंत्रालय मनरेगा, महात्मा गांधी राष्ट्रीय रोजगार गारंटी अधिनियम और कैंपा फंड द्वारा, कैंपा फंड भी इसमें सहयोग कर रहा है विभाग और मंत्रालय। तो मनरेगा और कैंपा फंड के सहयोग से चलाई गई यह योजना भारत के समुद्री तटों को बचाना है, उन्हें मैंग्रोव वृक्षारोपण की सुविधा प्रदान करने के लिए ये योजना चलाई गई मिस्ट्री। अच्छा, मैंग्रोव का जहां प्रश्न है, वर्ष 2023-24 के बजट में भी इसका जिक्र है और इससे पहले बजट में भी इसका जिक्र था। मैंग्रोव कुल भारतीय भौगोलिक क्षेत्र का 0.15% कवर करते हैं, मतलब जितना भी आज हमारा भारत का क्षेत्रफल है उसका 0.15% अकेले मैंग्रोव कवर कर रहे हैं। जो एरिया के हिसाब से दिखाया जाए तो लगभग 4975 स्क्वायर किलोमीटर है, मतलब टोटल भारत के क्षेत्रफल का 4975 स्क्वायर किलोमीटर मैंग्रोव वनस्पति है। और जो आज पश्चिम बंगाल में भारत के मैंग्रोव का अकेले 42.45%, यानी सबसे ज़्यादा मैंग्रोव वनस्पति पश्चिम बंगाल में है, सुंदरवन का डेल्टा। तो इसको बचाने के लिए योजना है मिष्टी, महत्वपूर्ण योजनाओं में से है एक मिष्टी योजना भी। चलिए नेक्स्ट आ रहा है अमृत धरोहर योजना, शुरुआत हुई है 1 फरवरी 2023। ये सारी योजना अब तक की 2023 की है। उद्देश्य क्या है? भारत के झीलों के महत्व और उनके संरक्षण पर जोर देने, मतलब उनको बचाना है, झीलों का महत्व समझना है, उनके संरक्षण पर जोर देना है। और आर्द्र भूमि जो वेटलैंड एरियाज हैं, चूंकि आर्द्र भूमि या वेटलैंड एरिया एक बहुत महत्वपूर्ण टॉपिक बन चुका है, कि इष्टतम उपयोग को बढ़ावा देने और उनकी जैव विविधता में सुधार के लिए केंद्र सरकार द्वारा चलाई गई योजना है। कुल मिला के हमें अपने आर्द्र भूमि स्थलों की सुरक्षा करनी है, उनको बचाना है। आर्द्र भूमि चूंकि वेटलैंड एरियाज भारत में वर्तमान में 75 है, इनकी संख्या दिन प्रतिदिन बढ़ती जा रही है और उनको संरक्षित करना है, उनको रिजर्व करना है। और इसी संदर्भ में अमृत धरोहर योजना फरवरी 2023 और वर्तमान बजट में भी इसका जिक्र है। तो झीलों के महत्व और उनको समझना। चलिए एक नेक्स्ट है वाइब्रेंट विलेजेज प्रोग्राम।
क्या है इसका उद्देश्य देखते हैं। शुरुआत 2023 फरवरी 2023 फिर से। उद्देश्य क्या है? चीन सीमा से लगे भारत के उत्तरी सीमावर्ती गांव, भारत के चीन के सीमा से लगने वाले भारत के ऐसे गांवों को संरक्षित करना है और उनका समग्र विकास करना है, जिसके तहत भारत चीन की सीमा पर स्थित उत्तराखंड, हिमाचल, अरुणाचल, सिक्किम और लद्दाख, ये जो चीन की सीमा से लगता है, वो उन सीमावर्ती गांवों का विकास करना है। क्योंकि आज भारत और चीन के बीच जो समस्या आज की नहीं, सामरिक जो समस्या है वो बहुत पहले से चल रही है, 1962 के बाद से लगातार। इसलिए सीमावर्ती गांवों का विकास करना होगा, उनको सस्ती टेक्नोलॉजी के माध्यम से उन्हें देश की मुख्य धारा से जोड़ना होगा। अच्छा, उसमें भी जो खासकर उत्तराखंड, हिमाचल, अरुणाचल और सिक्किम और लद्दाख की वो क्षेत्र है अधिकतर, इन 5 राज्यों को या फिर संघ शासित प्रदेश लद्दाख भी इसमें है कि सुदूरवर्ती गांवों को जो चीन की सीमा से लगते हैं उनको आधुनिक तकनीकी से युक्त बनाना है, उनमें समाजार्थिक विकास करना है और उनको भारत के यानी भारत राष्ट्र के साथ संगठित करना है। ये है इसका लक्ष्य, ताकि हम चीन से लगे हुए अपने बॉर्डर को सुरक्षित कर सकें। और ये है भारत सरकार की महत्वपूर्ण योजना। नेक्स्ट है हाइड्रोजन फॉर हेरिटेज। काफी सुर्खियों में हाइड्रोजन ट्रेन का कंसेप्ट जो भारत में आ रहा है, तो इस योजना के बारे में थोड़ा सा हम देखेंगे। हाइड्रोजन फॉर हेरिटेज योजना फरवरी 2023, फिर से 2023 की योजना थी। उद्देश्य क्या है? भारतीय रेलवे द्वारा नवीनतम तकनीकी, किसने शुरू कर रखी है? तो भारतीय रेलवे द्वारा नवीनतम तकनीकी के साथ अपनी विरासत लाइनों, जो हमारी प्राचीन काल से लेकर मध्यकाल या आधुनिक काल में जितनी भी हमारी ट्रेन के जो ट्रैक बने हुए हैं, जो राष्ट्रीय विरासत है या यूनेस्को की विश्व धरोहर सूची में शामिल हैं, उनको, उन ट्रैक्स को या उन ऐसे विरासत क्षेत्रों को, अपनी विरासत लाइनों को आधुनिक बनाना होगा तथा हरित हाइड्रोजन के उपयोग और उत्पादन और निर्यात हेतु वैश्विक केंद्र बनाना। भारत को, भारत हरित हाइड्रोजन का उपयोग करे, उसके लिए भारत को एक वैश्विक स्तर के रूप में भारत का डेवलपमेंट करना है और जो प्राचीन तकनीकी थी उसके स्थान पर नवीनतम तकनीकी का उपयोग कर हमारे जो विरासत लाइन है, रेलवे लाइन है, उनका डेवलपमेंट करना है। और इसी के संदर्भ में भारत ने हाइड्रोजन से चलने वाली पहली रेल चलाने का निर्णय लिया है। तो इसके बारे में पूछा है कि कहाँ चलेगी भारत की पहली हाइड्रोजन रेल, तो दिसंबर 2023 में चलेगी कालका शिमला। चूंकि कालका और शिमला जो रेलवे था इसको अंग्रेजों के समय में डेवलप किया गया था और ये भारत यूनेस्को की विश्व धरोहर सूची में भी शामिल है कालका शिमला, और यहीं से इसकी शुरुआत होनी है। यहीं पर पहली हाइड्रोजन ट्रेन चलने वाली है दिसंबर 2023 में, ध्यान रखिएगा। चूंकि करंट से संबंधित एक टॉपिक हमने डाल दिया जिसमें हमने भारत की पहले हाइड्रोजन ट्रेन कहाँ चली और किसके बीच चलेगी, कब चलेगी, उसका पूरा जिक्र कर रखा है इससे पहले भी। तो 2023 की महत्वपूर्ण योजनाएं हमारे पास चल रही हैं और एक और महत्वपूर्ण योजना यहाँ पर दिखाई दे रही है, वो है युवा पेशेवर योजना।
ये ब्रिटेन के साथ एक योजना चल रही है, शुरुआत फरवरी 2023 में इसकी हुई है। भारत और ब्रिटेन के मध्य क्या है उद्देश्य? भारत ब्रिटेन के मध्य सांस्कृतिक और आर्थिक संबंधों को मजबूत करने हेतु चलाई गई योजना। मतलब इससे हमारे आर्थिक और सामरिक संबंध या सांस्कृतिक संबंध महत्वपूर्ण रहेंगे। होना क्या है इसके तहत? 18 से 30 वर्ष की आयु तक के भारतीय छात्रों और पेशेवरों को जो बिजनेस करते हैं वहां कहां ब्रिटेन में, को महज 24 माह यानी 2 साल हेतु ब्रिटेन में रहने और काम करने को लेकर सालाना 3000 वीजा की पेशकश। मतलब भारत चाहता है कि हमारे भारत के ऐसे छात्रों और पेशेवरों को जो बिजनेस करने वाले लोग हैं ब्रिटेन में वीजा आसानी से मिल जाए, तो 3000 ऐसे लोगों को वीजा मिल जाए जो 2 साल तक आने वाले, मतलब 2 साल तक ब्रिटेन में आराम से रह सकें, अपना व्यवसाय कर सकें। तो ये था महत्वपूर्ण योजना, युवा पेशेवर योजना। बहुत बड़ा प्रोसेस है, किसके थ्रू होना, इसके थ्रू क्या क्या होना है, क्या क्या प्रोसेस रहेगी, वो सब एक बड़ा सा टॉपिक होगा। तो ये थी 2023 की महत्वपूर्ण योजनाएं और इसी कड़ी में हमारे पास हैं वर्ष 2022 की योजनाएं। लेटेस्ट योजनाओं को अपडेट करने का लक्ष्य है। उसमें सबसे पहले योजना है namaste, national action plan for mechanised sensitisation ecosystem. तो ये एक महत्वपूर्ण योजना है। फिर से नमस्ते NAMASTE, इसका फुल फॉर्म पूछता है तो क्या है? तो ये योजना शुरुआत 2022, चूंकि अब 2022 की योजना है। क्या है उद्देश्य? सीवर और सेप्टिक टैंकों की सफाई केंद्र सरकार द्वारा चलाई गई योजना है। मतलब उद्देश्य क्या है? केंद्र सरकार चला रही है इस योजना को। उद्देश्य क्या है कि सीवर और सेप्टिक टैंकों की सफाई की जाएगी इसके अंतर्गत। भारत में जो प्रदूषित शहर हैं और भारत में प्रदूषण के क्षेत्र में जो बहुत ज़्यादा आज तक परंपरागत तकनीकी चली थी, उसको एक नया आधुनिक रूप देना है। हालांकि इसमें सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय ए और दूसरा आवास और शहरी मामलों के मंत्रालय द्वारा सहयोग किया जा रहा है, यानी इन दो मंत्रालयों के सहयोग से चलाई गई ये योजना है। बहुत पहले से इस योजना चल रही थी कि भारत में सीवर और सेप्टिक टैंकों की सफाई के लिए भारत सरकार अपने स्तर पर ये योजना चलाएगी। इसका नाम है नमस्ते। और जो निम्नवर्गीय दलित लोगों को इस काम से मुक्ति मिलेगी, इसका कई लक्ष्य हैं इसके। नेक्स्ट है PMCCS, PM cares for children scheme, 29 मई 2021 की योजना है। कोरोना महामारी के बाद अनाथ हुए बच्चों की आर्थिक मदद हेतु केंद्र सरकार द्वारा चलाई गई योजना काफी सुर्खियों में रही थी। PM cares fund for children scheme, तो 29 मई 2021। एक राष्ट्र एक उर्वरक, वन नेशन वन फर्टिलाइजर योजना, शुरुआत 2 अक्टूबर 2022 को हो रही है इसकी। उद्देश्य केंद्र सरकार द्वारा, वैसे मेनली इसकी घोषणा हुई थी 2 अक्टूबर को, वैसे वास्तविक शुरुआत इसकी इस पर डेट पर भी कंफ्यूजन है, तो इसकी वास्तविक शुरुआत 17 अक्टूबर को हो पाई थी। वास्तविक शुरुआत 17 अक्टूबर, कहीं पर डेट ही मिलेगी बाद में आपको। तो घोषणा 2 अक्टूबर को हुई थी, 2 अक्टूबर गांधी जयंती। एक राष्ट्र केंद्र सरकार द्वारा उर्वरक की चोरी और कालाबाजारी रोकने के लिए चलाई गई योजना। अब एक ही ब्रांड का उर्वरक संपूर्ण देश में बिकेगा, एक उर्वरक एक ब्रांड नाम से, तो यानी पूरे देश में उर्वरक यानी फर्टिलाइजर्स की सेम एक जैसी कीमतें और एक ही ब्रांड मिलेगा, तो उससे संपूर्ण देश को फायदा होगा और कहीं पर कालाबाजारी खत्म हो जाएगी। ये महत्वपूर्ण योजना है, एक राष्ट्र एक उर्वरक। जैसे एक राष्ट्र एक राशन कार्ड योजना चल रही थी 2019 से, उसी से संबंधित एक और महत्वपूर्ण योजना चली है, एक राष्ट्र एक उर्वरक। नेक्स्ट है सर्वश्योर योजना, राज्य विश्वविद्यालय अनुसंधान उत्कृष्टता योजना कहा जा रहा है इसे। वैसे सर्वश्योर का फुल फॉर्म क्या है? Science and engineering research board, state university research excellence, ये इस योजना का नाम। शुरुआत हुई है अगस्त 2022 में। क्या है इसका उद्देश्य? राज्यों और निजी विश्वविद्यालयों, प्राइवेट सेक्टर के जितने भी यूनिवर्सिटी या कोई भी विश्वविद्यालय में मजबूत अनुसंधान रिसर्च के लिए काम करना और उनके विकास के लिए काम करना। इसमें नई तकनीकी के माध्यम से रिसर्च को यानी अनुसंधान क्षेत्र को आगे बढ़ाना है, ऐसे युवाओं को आगे लाना है जो रिसर्च के क्षेत्र में अच्छा काम कर रहे हैं। तो राज्यों और निजी विश्वविद्यालयों में मजबूत अनुसंधान और विकास हेतु ये चलाई गई योजना सर्वश्योर। तो ध्यान रखिएगा इसका फुल फॉर्म और अगस्त 2022 और क्या उद्देश्य है। चलिए 2022 की योजना की एक लिस्ट हमारे पास नेक्स्ट दिखाई दे रही है, SEED SEED, scheme for economic empowerment of DNTs। तो DNTs मतलब यहां पर विमुक्त, घुमंतु और अर्ध घुमंतु जनजाति, मतलब ये जनजातियों के कल्याण के लिए जो डिनोटिफाइड है। डिनोटिफाइड मतलब विमुक्त, जो मुक्त है, स्वतंत्र है, उन पर कोई दबाव नहीं है, कोई राष्ट्रीय जनगणना में उनका महत्व नहीं है। ऐसी जनजातियां भारत में बहुत सारी निवास करती हैं, तो उन्हें कहते हैं डीएनटीज। एनटीज घुमंतु, डीएनटीज विमुक्त, एनटीज जैसे यहां पर आया डीएनटी शब्द का यूज हुआ है, डीएनटी डिनोटिफाइड है इसका मतलब, और एनटीज नोटिफाइड और सीएनटीज सेमी नोटिफाइड, मतलब विमुक्त, घुमंतु और अर्ध घुमंतु जो शब्द यूज हो रहा है हिंदी में, तो उसके लिए आ रहा है। उन मतलब ऐसी जनजातियां जो विमुक्त हैं, जो घुमंतु हैं, कहीं भी निवास कर लेती हैं, स्थानांतरित खेती करती हैं, और अर्ध घुमंतु हैं, कहीं निवास करती हैं कभी छोड़ देती हैं, इस टाइप की। तो सभी आगे इसमें जनजाति के आर्थिक सशक्तिकरण के लिए, उनके इकोनॉमिक एम्पावर करने के लिए, उनके लिए केंद्र सरकार द्वारा चलाई गई योजना महत्वपूर्ण योजनाओं में से भी है। 16 फरवरी 2022 की चलाई गई योजना, और मंत्रालय सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय इसे चला रहा है। तो किन के विकास के लिए कुल मिला के ऐसी जनजातियां जो भारत में बहुत बड़ी संख्या में निवास करती हैं, वो विमुक्त हैं, घुमंतु हैं, अर्ध घुमंतु है, मतलब DNTs हैं, डिनोटिफाइड है, नोटिफाइड है या सेमी नोटिफाइड है, ऐसी जनजाति के विकास के लिए ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट है PM Shri school योजना, सितंबर 2022, 5 सितंबर यानी शिक्षक दिवस के दिन चलाई गई योजना है। PM schools for rising India, import इसका फुल फॉर्म ये है, PM Shri का मतलब। उद्देश्य क्या है? सरकारी स्कूलों को विकसित व उन्नत बनाने हेतु 14,597 आदर्श स्कूलों का चयन किया जाएगा, यानी मॉडल स्कूल बनाए जाएंगे सरकारी स्कूल, और 2022 से 27 तक इन पर 27,360 करोड़ रुपया खर्च किया जाएगा। मतलब लगभग 14,000 से अधिक स्कूलों को मॉडल स्कूल बनाना है सरकारी स्कूलों को, और उन पर 27,360 करोड़ रुपया खर्च किया जाना है। यह है PM Shri school योजना। चलिए एजुकेशन के क्षेत्र में एक महत्वपूर्ण योजना थी। नेक्स्ट है प्रधानमंत्री आदि आदर्श ग्राम योजना, 2022 में इसकी शुरुआत हुई है। उद्देश्य जनजाति कार्य मंत्रालय द्वारा जनजाति लोगों का विकास, यानी जनजाति लोगों के विकास के लिए जनजाति कार्य मंत्रालय प्रधानमंत्री आदि आदर्श ग्राम योजना, यानी ऐसे क्षेत्र जो जनजाति बहुल हैं उनके विकास के लिए उनका सामाजिक आर्थिक विकास करना इसका लक्ष्य है। नेक्स्ट है PM कृषि उड़ान योजना, शुरुआत 2022 में हो रही है। उद्देश्य किसानों को लाभान्वित करने हेतु चलाई गई, यानी किसानों को लाभ पहुंचाने के लिए, किसानों को सस्ती तकनीकी देने के लिए, किसानों को सस्ते बीज उपलब्ध कराने के लिए PM किसान उड़ान योजना चलाई गई है 2022 अगस्त। नेक्स्ट है अंतर्राष्ट्रीय हवाई संपर्क योजना, एक यहाँ पर एक और महत्वपूर्ण योजना दिख रही है, अंतर्राष्ट्रीय हवाई संपर्क योजना अगस्त, ये भी 2022 की योजना है। उद्देश्य चुनिंदा अंतर्राष्ट्रीय गंतव्यों के साथ हवाई संपर्क को बढ़ावा देने हेतु चलाई गई योजना, और इसको नागरिक, स्वाभाविक है इसको नागरिक उड्डयन मंत्रालय देखेगा। तो चुनिंदा अंतर्राष्ट्रीय गंतव्यों के साथ हवाई संपर्क, मतलब हमें अपने हवाई संपर्क का विकास करना है, उनका और डेवलपमेंट करना है, उनका विस्तार करना है। तो इसके अंतर्गत बहुत सारे ऐसे हवाई अड्डों का विकास किया जा रहा है, और वर्तमान में भारत में हवाई अड्डों की संख्या बढ़कर 35 और ज़्यादा बढ़ती जा रही है, और बड़े बड़े हवाई अड्डों का विकास किया जा रहा है, जैसे ग्रेटर नोएडा में है, कुशीनगर में है, अयोध्या में बहुत बड़े बड़े अंतर्राष्ट्रीय राष्ट्रीय हवाई अड्डे डेवलप किए जा रहे हैं। तो ये इसका उद्देश्य है। खैर आगे बढ़ते हैं। अमृत भारत स्टेशन योजना दिसंबर 2022 की योजना है। इसका है रेलवे स्टेशनों का आधुनिकीकरण करना। अमृत भारत योजना रेलवे स्टेशनों का आधुनिकीकरण करना। agnipath चूंकि पूरे देश में जब चली योजना शुरू थी तो काफी हल्ला मचा था, तो इसकी वजह से शुरुआत जून 2022 में हो रही है इसकी agnipath योजना। केंद्र सरकार द्वारा सशस्त्र बलों में युवाओं की भर्ती हेतु चलाई गई योजना अग्निवीर के नाम से जिसे जाने जा रहे हैं हम, ये थी agnipath.
भर्ती योजना जून 2022, ये भी ध्यान रखना आप। चलिए आगे बढ़ते हैं, 2021 में पहुंच गए हम। इसी के साथ 2021 की प्रमुख योजनाओं पर काम करेंगे हम लोग। हमने 2021, 22 और 23 लक्ष्य रखा हुआ है। तो 2021 में सबसे पहले पीएम श्रेष्ठ योजना, प्रधानमंत्री श्रेष्ठ योजना, शुरुआत है 6 दिसंबर 2021 को। श्रेष्ठ का मतलब क्या है? Scheme for residential education for students in high schools in targeted areas. इसका मतलब फुल फॉर्म ये है, श्रेष्ठ का फुल फॉर्म अगर पूछता है तो। उद्देश्य किसको रखा गया है? अनुसूचित जाति एससी श्रेणी के छात्रों को गुणवत्तापूर्ण शिक्षा और अवसर प्रदान करना। तो एससी जाति के छात्रों को क्वालिटी बेस्ड एजुकेशन प्रदान करना है इसका, और उनके अवसरों की बढ़ाना है। पीएम श्रेष्ठ योजना किसके लिए है? तो एससी छात्रों के लिए, ध्यान रखना है प्रश्न। spin yojana, strengthening the potential of India, strength यानी भारत के पोटेंशियल को आगे लाना, बढ़ाना। स्पिन का मतलब क्या है? शुरुआत हुई है 17 सितंबर 2021 को। उद्देश्य क्या है? कुम्हारों की आमदनी को बढ़ावा देने हेतु चलाई गई। जो कुम्हार हैं और भारतीय समाज का एक महत्वपूर्ण अंग है और हमारे परंपरागत इतिहास का एक महत्वपूर्ण भाग है कुम्हार, और उनकी आमदनी को बढ़ा, वो काम तो कर रहे हैं, उनके अपने काम तो, उनके व्यवसाय तो हैं, लेकिन उनकी आमदनी इतनी है कि उनमें संपन्नता हो जाए। तो इस वजह से कुम्हारों की आमदनी को बढ़ाने के लिए चलाई गई महत्वपूर्ण योजना है स्पिन, और विभाग खाद्य और ग्रामोद्योग आयोग। नेक्स्ट है सार्थक योजना, फिर से फुल फॉर्म से होगा SARTHAQ, Sarthak. Students and teachers holistic advancement through quality education. वास्तविक शुरुआत 8 अप्रैल को हो रही है इसकी, तो क्वालिटी एजुकेशन की बात हो रही है इसमें भी। 9 जुलाई 2020 को चलाई गई योजना। उद्देश्य गुणवत्तापूर्ण शिक्षा के जरिए छात्रों और शिक्षकों के समग्र विकास हेतु चलाई गई योजना। इसमें शिक्षकों के समग्र विकास की भी बात आई है, तो ये शिक्षा मंत्रालय इस योजना को चला रहा है, सार्थक। तो सार्थक योजना का संबंध किससे है? तो शिक्षकों और छात्रों के विकास हेतु चलाई गई योजना। नेक्स्ट आहार क्रांति मिशन योजना, शुरुआत 31 अप्रैल 2021 योजना है। सुलभ पौष्टिक भोजन, फलों और सब्जियों के बारे में जन जागरूकता, आदर्श वाक्य उत्तम आहार और उत्तम विचार, इसका आहार क्रांति मिशन योजना 31 अप्रैल 2021 को। उद्देश्य है कि पौष्टिक भोजन मिले, फल और सब्जियों के बारे में जन जागरूकता। नेक्स्ट है राष्ट्रीय हाइड्रोजन मिशन, शुरुआत 15 अगस्त 2021, 15 अगस्त 2021 को घोषणा हुई है इसकी। उद्देश्य भारत की ऊर्जा सुरक्षा को बढ़ावा देने हेतु चलाई गई योजना। भारत की ऊर्जा सुरक्षा को बढ़ावा देने के लिए, मतलब अब जो परंपरागत ऊर्जा के स्रोत धीरे धीरे समाप्त हो रहे हैं, जैसे कोयला, पेट्रोल, तो जो गैर परंपरागत ऊर्जा है उसको आगे लाना होगा, जैसे हाइड्रोजन ऊर्जा या अन्य प्रकार की ऊर्जाएं। पीएम मित्र योजना नेक्स्ट है, शुरुआत 6 अक्टूबर 2021, कपड़ा उद्योग क्षेत्र को विकसित करने के लिए चलाई गई है पीएम मित्र योजना। क्योंकि कपड़ा क्षेत्र में भारत में सबसे ज़्यादा, खासकर सूती वस्त्र उद्योग क्षेत्र में भारत में सबसे ज़्यादा एम्प्लॉयज़ हैं भारत में, तो इसलिए उसके महत्व को आगे बढ़ाने के लिए। नेक्स्ट है पीएम पोषण शक्ति निर्माण योजना, शुरुआत 29 सितंबर 2021, भारत के सभी सरकारी स्कूलों के बच्चों को मुफ्त भोजन मुहैया, जो मिड डे मील योजना थी 1995 में चलाई गई, उसी के मॉडल को आगे बढ़ाने के लिए 5 साल तक मिड डे मील योजना को 5 वर्ष यानी 2021 से लेकर 22 और फिर 2025 से 26 तक यह योजना चलाई जाएगी। 2021-22 से लेकर 2025-26 तक योजना चलाई जानी है। मिड डे मील का जो योजना चल रही है अभी सरकारी स्कूलों में, तो उसी का एक रूप यह है पीएम पोषण, उसी को आगे बढ़ाया जा रहा है, मतलब मिड डे मील को आगे बढ़ाया जा रहा है। कब तक? 2021-22 से लेकर 2025-26 तक ये मिड डे मील का ही योजना है। अच्छा, नेक्स्ट है पीएम गति शक्ति योजना, 15 अगस्त 2021, भारत के युवा नागरिकों को रोजगार के अवसर प्रदान करने के लिए पीएम गति शक्ति योजना चलाई गई। आत्मनिर्भर भारत योजना 2021, भारत में हेल्थ केयर इंफ्रास्ट्रक्चर को मजबूत करने के लिए, क्योंकि हेल्थ का महत्व बढ़ता जा रहा है, स्कोप बढ़ता जा रहा है, इस वजह से हेल्थ केयर इंफ्रास्ट्रक्चर को महत्व प्रदान करने के लिए 2021 की और जो योजना यहाँ पर दिखाई दे रही है उसमें है डेयरी सहकारी योजना, 31 अक्टूबर 2021 की योजना है, किसानों की आय दुगना करने के लिए चलाई गई योजना, उत्तम किस्म के दूध की क्वालिटी बढ़ाने के लिए। प्रधानमंत्री युवा प्रधानमंत्री योजना, young upcoming and versatile authors, यानी ऑथर्स के लिए आया, लेखकों के लिए इंपॉर्टेंट योजना है ये भी 29 मई 2021 को चलाई गई है। उद्देश्य क्या है? भारत के युवा लेखकों को प्रशिक्षित करने हेतु केंद्र सरकार द्वारा चलाई गई योजना है और इसको शिक्षा विभाग यानी शिक्षा मंत्रालय देख रहा है इसको। तो ये देखना युवा प्रधानमंत्री योजना किससे संबंधित है, तो युवा लेखकों को प्रोत्साहित करने के लिए, उनको प्रशिक्षित करने के लिए। तो ये थी अब तक की हमारी महत्वपूर्ण योजनाएं। 2023 और 22 और 21 की संपूर्ण योजनाओं का कलेक्शन है। चलिए आज की क्लास यहीं पर समाप्त हो रही। जय हिंद, जय उत्तराखंड।